हाई प्रेंट्स वेल्कम बेक टू माई चैनल फैक्ट्चन मीनि हंदी और मैं वर्षा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में तो आज हम फिर से लेक्यार आगए हैं अपनी एर से रिलेटेड वीडियो तो आज हम बात करेंगे क्वाले स्टेस्टोमा के वारे में यह क् क्या है और इसका क्या ट्रीटमेंट है यह कितने टाइप के होते हैं तो यह आज की वीडियो है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए यदि कोई क्यों रही है तो आप कमेंट्स करते हैं और आप चाहें तो इंस्टाग्राम पर मुझे फोल अजबी है नॉन क juice यूंदे करते है घरण के सकते हैं तो यह एक्स्ट्राइब करो। होता है केंदर, क्रूलय अथीछ्ट्र मिडेश सेविए, और मुझा के जाता है कितने तरह पर और उनक्सान है यह डहलार। हमारा कान होता है उसके अंधर होता है मतलब middle year में ये इस तरह की गठाने बन जाती है वैसे तो ये बहुत छोटी होती है कोई problem नहीं करती है पर दीरे-दीरे करके ये बड़ी होने लगती है तब ये आपकी जो कान की हड़िया होती है middle year की हड़िया होती है उन पर pressure बनाने लगती है उसकी बज़े से हमें बहुत सरे problems होने लगते है तो ये दो तरह की होते है एक तो होता है कुछ बच्चों में होता है तो वह जब पैदाईस ही होते तब ही हो जाते है और ये गठाने दीरी-दीर करके बड़ी होती है ढ़े देने लगती हैं जैसे कि आपकी हड्रीयों पर जोड़ता है इससे हड्रिया ही तूट सकती है सब्कार में धर दूब बंचन के इंव्त कर सकती है मैसे इसलिए जल्दी होता है दिरे-देर करके जैसे जैसे इसकी घ्रोद बढ़ती जाती है वैसे वैसे इनका symptom दिखाई देने लगते हैं कान दर्द होने लगता है चक्कर आने लगते है माय फेशियल प्रॉब्लम देती है तो ये एक तो टाइप हो गया ये दूसरा होता है जो जिनको कान में किसी तरह का infection हो जाता है जैसे कान के पर्दे में छेद हो गया है या किसी ने चाटा मार दिया या किसी तरह का बार-बार फंगल infection हो रहा है जिसके कारण से आपके पर्दा होता है वो damage होने लगता है अब जो hold हो जाता है उसको cover करने के लिए cell growth करती है और ये growth जादा होती है healing तो नहीं कर पाती है गठान के रूप में वहाँ एक गुच्छा सा बना लेती है और वो बढ़ने लगती है तो फिर ये दुबारा से problem हो जाता है अब इसके लिए क्या treatment है और इसको कैसे ठीक किया जा सकता है तो इसके लिए treatment किवल surgery होती है क्योंकि ये unwanted growth है एक बार आप इसको निकल वा देते हैं फिर से होने लगती है तो इसका कोई medicine से तो कोई इसका treatment होता नहीं है तो इसके लिए सिर्फ एक मात होता है कि आपको surgery करानी पड़ती है और जो लोगों के बच्पन से है उनको surgery करके निकाल देते हैं पर कई वार ऐसा भी होता है कि एक वार आपने surgery करा लिए उसके बाद इनकी growth दोबारा से होने लगती है और फिर आपको बार बार इसकी surgery करानी पड़ती है और सभी कान के जित्ते भी आपका treatment होता है जो ज्यादतर होते है सभी surgery से ही होते है जब surgery होती है तो आपकी जो टेंपनो प्लास्टी भी उसके साथ में करनी पड़ती है क्योंकि हमारी middle year में होता है तो टेंपनो प्लास्टी की आपकी surgery होगी अब उसके treatment की बात की जाए तो यह इसका treatment होता है तो यह है कॉली स्टोमा और इसके पिक्स अभी मैं एट कर दूंगी तो आप देख लेना यह किस तरह की unwanted growth होती है और तो जो कॉली स्टोमा होने कि क्या के कारण हो सकते हैं वह मैं बता रही हूं सबके पहले होता है infection infection को जब हमारा body heal करने कोशिस करता है तो उसमें cells एक दूसरी को जोनने की कोशिस करती है पड़े को बनने कोशिस करती है जिसके कारण से यह growth हो जाती है दूसरा होता है sinus जिन लोगों को sinus रहता है उनको सरदी बनी रहती है और इसके करन से आपके कान के पड़े में infection tube में रहता है पानी आता है और छेद हो जाता है तो वो region वही हो जाता है सरदी जो खाम जिन लोगों को जादा होता है उनको भी प्रॉब्लम आती है और यूस्टेशियन tube में यह कोई छती हो जाती है उसमें damage हो जाता है तब भी है इसके symptom देखने को मिलते है और कान के पड़े में खिचा होता है तो कान का प्रेसर से जो पड़े में फट जाता है कुल मिला के आपके कान के जो middle year उसमें कहीं न कहीं आपको damage होता है तो उसको repair करने की जो कोसिस होती है और यह cell growth ज़्यादा कर लेती है और वो गठान के रूप में बन जाती है तो यह इसके कुछ कारण होते है जिसके कारण से यह colist estoma होता है इसके complications की बात की जाए तो क्या-क्या complications हो सकते है सबसे पहले है कि आपका ear drum होता है वो damage हो जाता है दूसरा है आपकी जो bone है उनमें infection हो सकता है तूट सकती है इसके कारण से आपकी hearing loss हो सकती है तीसरा है जो आपके brain है brain की भी कुछ bones है उनको infected कर सकता है उनको damage कर सकता है आपके चेरे की नसों को नुक्सान पहुशा सकता है जिसके कारण से चेरा टेड़ा हो सकता है paralyzed हो सकता है और कान की जो हड़ियां वो टूट सकती है तो ये इसके कुछ complications होते हैं इसलिए इसका treatment जरूरी होता है और आपको इसकी surgery करानी पड़ती है इसमें बस इतना ही है और आप और किसी चीज़ के बारे में कुछ जानना चाहते है तो आप comments करके पूश सकते है मैं कोसेश करूंगी उस पर भी वीडियो बनाने की तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगे तो like, share and subscribe कीजिए